नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Priyanka kmc kitchen में। आज हम बनाएंगे dhaba स्टाइल अंडा कड़ी मसाला, जिसे बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। एक बार ये रेसिपी मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, आप मटन चिकन सारे भूल जाएंगे इसके आगे। चलिए तो आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है और फिर इसमें डालेंगे दो तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च डालेंगे, दो इलायची डालेंगे, लहसुन कलियाँ छील कर डाल देंगे कट करके, दो लौंग और आधी छोटी चम्मच हम जीरा डालेंगे। सबको ब्राउन होने तक भून लेंगे और फिर तीन बड़े साइज़ के प्याज को कट करके डाल देंगे और फिर इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक डालने से प्याज जल्दी गल जाता है दोस्तों और अच्छे से इसे चलाते हुए हमें ब्राउन कर लेना है एक से डेढ़ मिनट। फिर इसमें हम कद्दूकस किया हुआ लहसुन डाल देंगे। आप इसे पीस कर या क्रश करके भी डाल सकते हैं। लहसुन को अच्छे से कुछ सेकेंड तक और भून लेना है दोस्तों और आप देख सकते हो प्याज पूरा अच्छे से पक गया है। फिर इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार से नमक डाल देंगे। आधी चम्मच हम चिकन मसाला ऐड करेंगे दोस्तों, इससे बहुत ही टेस्टी होता है। फिर इसमें हम आधे कप के लगभग पानी डालेंगे। पानी डालने से मसाला अच्छे से पक जाएगा और प्याज भी अच्छे से गल जाएगा। सारे मसाले को अच्छे से हमें मिक्स कर देना है और फिर से इसे ढककर हमें पाँच से सात minute medium to low flame पर पकाना है। तब तक हम दूसरे पैन गरम करेंगे, इसमें तेल डालकर अंडे को फ्राई कर लेंगे। हमने बॉईल किया हुआ अंडा लिया है और इसको अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। फिर इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे और फिर इससे हम कोटिंग कर देंगे अच्छे से चलाते हुए। इसे कलर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों और इसे ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है अंडे को। इसे फ्राई होने में एक से डेढ़ मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाता है दोस्तों और देख सकते हो ये कितने अच्छे से ये कलर आ गए हैं। चलिए तो हम चलेंगे अब मसाले की तरफ से, इसे हम साइड में कर लेंगे। मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। सात से आठ मिनट बाद आप देख सकते हो तेल पूरा सेपरेट हो गया है और मसाले भी पूरा अच्छे से पक गए हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम पानी डालेंगे। पानी अपने ग्रेवी के अनुसार से डाल सकते हैं। अगर आप चावल से बनाना चाहते हैं तो पानी ज़्यादा यूज़ कीजिएगा दोस्तों, और रोटी से खाना चाहते हैं बहुत ही कम पानी डालिएगा। देखिए बहुत ही ठीक हमारी ग्रेवी बनकर तैयार होगी दोस्तों। हमने कम पानी का यूज किया है। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर से ढककर एक उबाल आने देंगे। और देख सकते हो आप इसमें एक उबाल आ गया है दोस्तों। और फिर हमने जो फ्राई करके अंडे को रखा हुआ है उसे डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला।
गरम मसाला डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर पकाएंगे। इसको हमें ढक देना है और फिर से हमें चार से पाँच मिनट हाई फ्लेम पर पका लेना है दोस्तों। और ये देखिए पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन को हटाया और कितने अच्छे ये ग्रेवी हमारा थिक हो गया है दोस्तों और बहुत ही अच्छी से ये रेसिपी बनकर तैयार हुआ है। चलिए तो इसे गर्मा गर्म हम सर्व कर लेते हैं दोस्तों। एक बार ये रेसिपी मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर खाइएगा दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके आगे मटन चिकन सारे फीके पड़ जाएंगे ये रेसिपी बनाने के बाद। आप हमेशा ऐसा ही रेसिपी बनाना पसंद करेंगे दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना क्योंकि मेरा अगला वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you दोस्तों। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।